है लुआ हैं आलगेनाने बान वाहर से में और biblical के आधिवासियों गंगर को जारखन के मजब्रों को किसानों को इनको ब्रघलाने की बात करते है जाती के नाम पे धर्म के नाम पे और जब योजना की बारी आती है हमारा हक के बारी आती है और जार्खंड का 116,000,000 तो अपने हग के लिए आपको लड़ना होगा कि नहीं इतने परस हो गए हैं लेकिन जारखंड का पैसा उसको नहीं मिलता है और जारखंड का मन्रेका का अगर हजारों करोड अगर आपने चाहिएगा वो भी दबा करके बैठे हैं आपको मैया सम्मान योजना कैसी लग रही है कैसी लग रही है कैसी लग रही है दोनों हाथ उठाके बताईए कैसी लग रही है पसंदारिये चलते रहने चाहिए चलिए और बधाई देना मैं चाहती हूँ इस मैया सम्मान योजना की पहले किष्ट रक्षा बंदन पर दूसरे किष्ट करम परपर और तीसरे किष्ट हमारी नवरात्र पूजा पर हमारी शक्ती स्वरूपा हमारी आधी आबादी हमारी नारी शक्ती के लिए एक मैया आदर्निय बेबी देवी जी के द्वारा दिया गया है आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद है शुबकामनाय हैं आप सभी जानते हैं कि हम अभी पूरे जार्खन में मैया सम्मान यात्रा निकाल रहे हैं और इस यात्रा के दौरान जार्खन के हर एक हिस्से में जा रहे हैं लोगों से मिल रहे हैं और कहीं न कहीं ये महिलाओं की स्वरूप हमें बताता है कि आज जार्खन में ये पहली बार है जार्खन बनने के बाद ये पहली बार है कि हमारी आधी आबादी के बारे में आधर्णी अहेमन सोरेन जी ने एक ऐसी क्रांतिकारी योजना लाई है जिसकी रूप रेखा उन्होंने पिछले साल ही तै कर ली थी लेकिन कहीं ना कहीं इस साल में जब वो सौगात देने की बारी आनी थी उनको शर्यंद्र के तहट जेल के अंदर में डाल दिया गया ये शर्यंद्र ये छल प्रपंच केस मुकदमा पी आईयल ये हमारे विपक्षों की ऐसी चाल है जो ये कभी नहीं चाहते हैं कि हमारा जार्खंड आगे बड़े हमारी बिटिया आगे बड़े हमारी माताएं बहने आगे बड़े हमारे भाई दादा आगे बड़े हमारे बुज़ुर्गों की अगर लाठी बनके कोई खड़ा है तो वो हेमन सुरेन है जितनी योजना हैं, मैं विपक्ष वालों से पूछना चाहती हूँ, अगर थोड़ी भी इमानदारी है, आपने इतने कारेकाल किये हैं, और गिनवाईए आप अपनी योजना हैं, और अगर आज हमारी जनता गिनवाने अगर शुरू कर दें, तो आप लोगों का मुँ बंद हो जाएगा, क्योंकि जार्खन में अब वह आवास हो, इस तरीक की कितनी योजनाय चल रही हैं, और इसका सीधा लाब हमारी जार्खन की अवाम को मिल रहा है, आज हेमन जी चाहते हैं कि सिक्षित हो जार्खन, सीएम स्कूल ऑफ एक्सिलेंस खोला, हमारी बच्चियां सशक थो, सावीत्री भाई फूले की योजना दी, हमारे बुजोर्गों की लाठी बन के अगर खड़े हैं, अबुआ आवाज के साथ पेंशन दिया, कौन सोचता है, ये सोचने वाला ये जार्खन का बेटा, आपका भाई, आपका दादा, अपने जार्खन के बारे में अच्छे से जानता है, क्योंकि दिशम गुरु शिवु सोरेन जी ने, जिस तरीके से, अपना बच्पान, अपनी जवानी, पूरी जार्खन के लिए कुर्बान कर दी, हमारे वीर शहीदों ने, चाहे भगवान बिर्सा मुंड़ा जी हो, सिद्दू कानू हो, हमारी फूलो जानो हो, ठाकूर विश्वना सादेव जी हो, शेख बिखारी हो, इतने शहीद, इतने लोग हैं, जिन्हों ने जार्खन की संरचना के लिए महत्पून भूमी का अदा की है, और आज बाहर से आते हैं और बाहर से आ करके जारखन के आदिवासियों को जारखन के गरीबों को जारखन के मजदूरों को किसानों को इनको बरगलाने की बात करते हैं जाती के नाम पे धर्म के नाम पे और जब योजना के बारी आती है हमारा हग के बारी आती है और जारखन मैं पूछना चाहते हूं आप लोग से किसका है ये पैसा किसका है ये पैसा तो अपने हग के लिए आपको लड़ना होगा कि नहीं इतने बरस हो गए हैं लेकिन जार्खंड का पैसा उसको नहीं मिलता है और जार्खंड का मनरेगा का अगर हजारो करोड अगर आपने चाहिएगा वो भी दबा करके बैठे हैं ये केंद्रसलकार को कती जार्खंड के साथ ये भेदभाव करना बंध करना होगा नहीं तो जार्खंड के लोगों ने इस बात ठाना है और सबसे जादा हमारी आदी आबादी ने ये ठाना है कि अगर जारखंड को आगे बढ़ाने का निर्त्रत्व की प्रतिभा अगर किसी में है तो महागडवंधन की सरकार की अगवाई कर रहे है मनसोरेंजी की पेह आप मांते हैं कि नहीं यह बात ? सावित्री भाई भूले योजना कॉल लाया ? हमारा बिरसाहरित ग्राम योजना कॉल लाया ? अब वह आवास कॉल लाया ? सर्वजन पेंशन कॉल लाया ? हमारे बच्चों को विदेश में भीज करके पढाने का काम scholarship योजना कौन ले करके आया और अगर आज सौगातों की बरसात कर दे आप लोगों में अगर चेहरों में चमक हैं तो बिजली बिल जीरो किसने करवाया अगर किसानों की बात करें उनका लाखो लाख रुपया किसने माफ कराया ये कौन कर रहा है ये आपके दादा आपका भाई कर रहा है हमारी महागडबंदन की सरकर इस बार यहाँ पर में ये सुनिश्चित करके बैठी है कि जारखंड को अगर आप हमेशा निरंतर पीछे किशने की कार में सोचेंगे आप बलत आमी में हैं जारखंड में और जारखंड को आगे अगया अगर बढाने का काम करेगा तो वो कौन करेगा आप लोग लड़ने के लिए तैयार है हमारी दीदी मैंने बता है धायार है भाई-दादा बताहिये तयार है तो जोर से नारा लगाईे रहे मनचोरं जिन्दाबाद हे मां चोरें जिन्दा बाद आपको इदी गते हैं आपको चिद्धी सुद्धीस में ना ने ती ना कमेंट दाराते पर बड़ाई शें ते गुन तो मां पुचे तरे हैं आपको सानाम को दोड़ा जोर गे